एक सौ बाईसवें स्थान पर चला गया, भूखमरी के मामले में पचपनवा से एक सौ ग्यारहवां स्थान पर चला गया।
हम्म
इस बार भी तो करो भाई, किसके समय में हुआ?
नहीं तो ये आपके नेता, ये आप अपने नेता को नहीं, udit raj ये आप अपने नेता को नहीं बताते क्या?
कुल मिला के राहुल गांधी जी एक निशाना है आपको।
udit raj ये आपके नेता, या तो आप आप उनको ये सलाह नहीं दे पा रहे हैं, या वो भाई सवाल ये है कि ये बात ये बात राहुल गांधी क्यों नहीं उठाते?
आप, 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 आप फिर, फिर नहीं, अरे आप, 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 आप ये सवाल इनसे करिए ना। आप, मैं क्यों, अरे भाई आप, आप, आप कौन होते पूछने वाले?
rahul gandhi ये बात, यही बात तो मैं पूछ रहा हूं, rahul gandhi ये बात क्यों नहीं उठाते? rahul gandhi तो कह रहे हैं कि भाई लोग कि जय श्री राम के नारे लगाओ और भूखे मरो।
अरे आप कौन होते पूछने वाले भाई? आप, आप यहाँ पर विपक्ष को बुला करके आप बीजेपी, बीजेपी की, बीजेपी के प्रचार के लिए यहाँ बैठा हुआ हूँ।
rahul gandhi कह रहे हैं कि यूपी का युवा जो है शराब पी करके, शराब पीकर और सड़क पे नाच रहा है।
मैं बीजेपी के प्रचार के लिए यहाँ बैठा हुआ हूँ। यहाँ बीजेपी के प्रचार के लिए बैठना इतना शर्म, न कोई शर्म है, न हया है और न ही कोई मतलब है कि मर्यादा है।
मैं तो मैं तो सही मुद्दे उठाने की बात कर रहा हूं, सही मुद्दों की परख करने की बात कर रहा हूं, यही सवाल तो लेकर आया हूं, यही सवाल तो लेकर आया हूं udit raj.
आ? एक, एक सवाल पूछ, पूछ लो,
रंजीत जी मुझे जवाब देने का मौका दीजिएगा प्लीज।
हाँ हाँ, Shivam Tyagi, Shivam Tyagi जरा जरा udit raj के, udit
पूछ लो ना। दो करोड़ रोजगार युवा मारा मारा घूम रहा है
देखिए देखिए
raj के,
पाकिस्तान
रंजीत
udit raj के आरोपों का
से
जी, मैं एक ही
जवाब आप दे दीजिए।
और
चीज कहना चाहता हूं कि
हाँ
बांग्लादेश से ज्यादा बेरोजगारी दर है।
रंजीत जी, मैं एक ही चीज कहना चाहता हूं कि udit
हाँ,
इस पर सवाल बनाओ ना भाई, इस पर, इस पर, इस पर आप चर्चा बहस कराओ ना भाई।
raj जी वो, वो नाराज फूफा है शादी में। आज आप इन्हें कितना भी मनाने की कोशिश कर रहे हो ये नहीं मानने वाले। एजेंडा है भाई इनका। आप इनके ट्रैप में जितने फंस कर टाइम देते जाएंगे ये इसी तरीके से चिल्लाते रहेंगे।
हाँ, आप, आपको सही बात हम कर दे तो नाराजगी है। आप जो चाहें वो, वो करे, वो जो चाहे सो करे।
आपने मुझे भी इतना टाइम दिया, मुझे भी बीच में रोक दिया, मैं शांति से रुक गया, कोई बात नहीं, मेरी बात पूरी नहीं हुई थी हालांकि, लेकिन वो लगातार बोलते रहेंगे।
आप हमारे नेता rahul gandhi जी का अपमान करे, गलत रूप से
अपने समय में भी बोले,
कोई कोई
पेश करे तो
फिर भाग गए,
अपमान नहीं हो रहा है,
सही है।
फिर वापस आ
और
कोई अपमान नहीं हो रहा
गए, अब फिर
और जो झूठ
है,
से बोल रहे हैं बीच में।
बोलने वाले हैं, देश
कोई अपमान नहीं हो रहा है udit raj.
आप एक चीज
को बेड़ा
हमने
बताइए, जिसका नेता
गर्क करने वाले हैं, हिंदू
हमने वही कहा है, हमने वही
rahul gandhi हो उससे आप
मुस्लिम करने वाले हैं,
दिखाया जो
कैसे लॉजिक की उम्मीद कर
महंगाई
rahul gandhi ने कहा।
सकते हैं?
करने वाले हैं,
वो अभी भी लगातार ही
हमने
तो यहाँ आप
बोल रहे हैं
अपनी तरफ से कुछ
यहाँ पर
बीच में।
भी नहीं दिखाया है,
गुणगान करें तो मैं चुप रहूंगा। यहाँ उनका गुणगान करने के लिए महिमा ये, ये मोदी जी, मोदी जी के, मोदी जी के प्रचार के लिए आप बैठे हुए, तो मोदी जी के प्रचार में मैं नहीं
हमने अपनी तरफ से कुछ नहीं दिखाया जो rahul gandhi ने कहा। हम उन्हीं उन्हीं बातों को, उन्हीं बयानों को लेकर के हमने आपको सुना दिया। लेकिन अब आप अब आप उस, उस न तो आप न तो
वो ऐसे ही रहने
शामिल करूंगा,
आप आत्म निरीक्षण
वाला है, वैसे ही रहने, ये
शामिल होऊंगा।
कर रहे हैं और ना आप आलोचना
आप,
एजेंडा है उनका, वो इसी
सुनने को तैयार हैं।
मैं समझ गया कि क्या आप करना चाहते।
तरीके से डिबेट डीरेल करते हैं।
ठीक है, ठीक है।
अरे आज के बाद मैं आपके चैनल पर आऊंगा ही नहीं।
मैं दूसरा सवाल,
ये देखिए, ये
और आप जैसे एंकर से
मैं एक बार दूसरा सवाल,
देखिए थ्रेट देने लगे कि
भी आप,
22,000 लोग वोट कर चुके हैं,
मैं आपके
आपका तो
मैं
चैनल पर आऊंगा ही नहीं।
एक
अरे तो आप
एक मिनट आप दोनों को रोकूंगा इसलिए क्योंकि ये कार्यक्रम सिर्फ आपका और हमारा नहीं है, ये साथ साथ दर्शकों का भी है। हमारी और आपकी राय के साथ साथ दर्शकों की राय भी उतनी महत्वपूर्ण है। क्या कह रहे हैं लोग? 22,000 से ज्यादा लोगों ने वोट किया है। सवाल नंबर दो, क्या राहुल के पास देश के विकास का सही एजेंडा है? ऑप्शन ए नहीं, घिसी पिटी बात करते हैं ऐसा मानने वाले लोग सत्तानवे फीसदी हैं। सिर्फ डेढ़ फीसदी लोग हैं जो कहते हैं कि rahul gandhi बहुत प्रोग्रेसिव हैं, और एक दशमलव तीन फीसदी लोग हैं जो कि कह रहे हैं कि वो कह नहीं सकते कि rahul gandhi के rahul gandhi के बारे में उनकी कोई राय नहीं है। लेकिन ज्यादातर लोग बात इस बात को स्वीकार करते हैं या ये मानते हैं कि वो घिसी पिटी बात कर रहे हैं rahul gandhi. अब ये लोगों की राय है, ये ऑनलाइन वोटिंग हो रही है udit raj, ये इसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, आप कोई भी आदमी जाकर वोट कर सकता है। और ये तस्वीरें लाइव जो हम आपको दिखा रहे हैं, आंकड़े लाइव अपडेट होते हैं, इसलिए जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे ये लाइव वोटिंग, लाइव पोलिंग और लाइव रिजल्ट आप देख रहे हैं इस समय।
मैं एक बार संजीव श्रीवास्तव के पास जाऊंगा। संजीव जी, जो सवाल udit raj जिसका, जिसको सुनकर बहुत विचलित हो गए, उनको लगा कि ये उनके नेता के बारे में क्या ही कह दिया गया, जबकि मैं दावे के साथ कहता हूं कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा जो पहले नहीं, नहीं कहा गया हो या जो rahul gandhi ने खुद नहीं कहा।
क्यों आपने क्या, आप ये विषय पर, आप इस पर क्यों नहीं चर्चा करते कि दो करोड़ रोजगार का जो वादा युवाओं को देश को दिया गया था उसके वो पूरा किया कि नहीं, इस पर वोटिंग कराओ ना भाई।
जो, जो, जो उन्होंने rahul gandhi ने खुद नहीं कहा, ऐसा मैंने कुछ नहीं कहा। फिर भी रा-, फिर भी ऐसा लगता है udit raj को कि मैंने, मैंने कोई ऐसी बात कर दी जो कि नहीं कहनी चाहिए थी। मैं, मैं जानना चाहता हूं कि rahul gandhi, मैं जानना चाह रहा हूं कि क्या rahul gandhi आज की तारीख में जिस तरह की पॉलिटिक्स करते हैं, udit raj मैं आपके पास आऊंगा, एक मिनट का समय दीजिए, आप बोलते रहेंगे तो आप बोलते रहेंगे तो बात आगे नहीं बढ़ेगी।
इस पर क्यों नहीं वोटिंग कराते हो? ऑनलाइन वोटिंग इस पर कराओ ना कि दो करोड़ युवाओं को रोजगार, तब तो हम जाने कि आपका टेलीविजन टेलीविजन है या आपकी मीडिया है, क्यों नहीं कराते?
संजीव श्रीवास्तव, rahul gandhi जहां जाते हैं वो ओबीसी की बात करते हैं, वो बात करते हैं दलित की, आदिवासी की, ठीक है, अच्छी बात है, बात होनी चाहिए, जो पिछड़े हैं समाज में, जो लोग नीचे रह गए, जो पीछे पिछड़ गए हैं, उनके बारे में बात होनी चाहिए। लेकिन rahul gandhi को सुनकर ऐसा लगता है कि अगर आप ओबीसी नहीं हैं, दलित नहीं हैं, आदिवासी नहीं हैं, तो उनकी नजर में आप अपराधी हैं। हमने देखा कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में एक, एक पत्रकार ने उनसे सवाल किया और उसके जवाब में rahul gandhi ने उससे पूछ लिया कि तुम्हारी जाति क्या है, क्या तुम ओबीसी हो, क्या तुम्हारा मालिक ओबीसी है, और अगर नहीं है तो क्या अगर कोई आदमी ओबीसी नहीं है तो क्या उसका अपराध है? भीड़ ने उसे मारना पीटना शुरू कर दिया, धक्का मुक्की शुरू हो गई। भाई लिंचिंग करा के मानेंगे क्या आप? क्या करना चाहते हैं साहब आप? संजीव श्रीवास्तव।
तो रंजीत जी, देखिए rahul gandhi के, जी हाँ, मैं, मेरी आवाज आ रही है आपको?
हाँ जी जी बिल्कुल आ रही
मैं कह रहा हूँ rahul gandhi में बहुत, बहुत कमियां हैं। आ, कई बार ऐसा लगता है उनको सुन के कि जो वो बोल रहे हैं उन्हें नहीं बोलना चाहिए।
जी।
तो और ये बात तो मैं कहूं उससे कहीं अधिक विस्तार से आप अपनी प्रस्तावना में कह ही चुके हैं दस बारह मिनट की, और <laughs> बिल्कुल सम्मान से मैं कहना चाह रहा हूं ये कि rahul gandhi जितने खीजे हुए और गुस्से में नजर आ रहे थे, मुझे आप भी बहुत गुस्से में नजर आ रहे थे उस प्रस्तावना में।
मैं गुस्से में नहीं था, मैं तो, मैं तो बात कह रहा, मैं तो वही बातें कह रहा हूं जो rahul gandhi कह रहे थे।
उतना ही कि भाई तो हाँ, आ, आप सलाह भी दिए जा रहे थे लगा नहीं मतलब, लेकिन हाँ, और बात यह है कि rahul gandhi दिन में तीन चार मर्तबा बोलते होंगे, तो अब तक हजारों बार बोल चुके होंगे, तो उनके हम तीन वॉइस क्लिप्स दिखा दें और प्राइम मिनिस्टर की तीन वॉइस क्लिप्स दिखा दें और उसका चुनाव चयन करने का अधिकार हमारा है, तो कहीं ना कहीं कंक्लूजन पे जब हम पहले पहुंच चुके हैं, और मैं उस कंक्लूजन से पूरी तरह असहमत नहीं हूं, ये मैं पहले भी कह चुका कि rahul gandhi कई बार ऐसी बात करते हैं जो बड़ी अटपटी लगती है और राजनीतिक रूप से बहुत ही पोची सी बात होती है, कोई कोई उसका कारण नहीं होता।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन एक बैठ के सवेरे से शाम तक rahul gandhi की पिटाई करते रहे तो कम से कम मैं उस उसका हिस्सा नहीं हूं।
नहीं तो तो भाई congress
भाई ऑपोजिशन का नेता है, जनता पसंद नहीं कर रही है, जनता नहीं नहीं आप सुन लो ना, आप 15-20 मिनट बाद तो मेरे पास आए हो, एक बार बोल रहा हूं, जनता उनको नकार रही है, congress को नकार रही है, BJP को पसंद कर रही है।
हम्म। अच्छा ठीक है, नहीं ठीक है, आप बताइए। हाँ। हम्म।
ये बात तो लोकसभा चुनावों के नतीजे 2014 में और 2019 में दिखा चुके।
हम्म।
लेकिन सिर्फ आप भी जैसे बार-बार कह रहे हैं कि ये जनता का मीटर बोल रहा है, ये चल रहा है, ये सत्तानवे फीसदी ये बोल चुके, तो भाई वो सत्तानवे फीसदी तो पहले 12 मिनट आपको सुन के वोट कर रहे हैं, तो वो वही लोग आ रहे हैं, वही कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये, जो अगर सत्तानवे परसेंट वोट उनके खिलाफ पड़ रहे होते तो देश में BJP को सत्तानवे परसेंट वोट मिल रहे होते ना, और congress और पूरा विपक्ष तीन परसेंट में निपटा हुआ होता ना।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं।
हाँ।
तो ये तो आप जिस तरह का एक इको चैम्बर बनाएंगे, उस इको चैम्बर में उसी तरह के लोग आके बात करेंगे, उसी तरह का सब रिएक्शन होगा, तो उससे कोई आपत्ति नहीं है।
हाँ, नहीं नहीं, ये ये कोई जरूरी नहीं है, ये कोई जरूरी नहीं है संजीव श्रीवास्तव। संजीव श्रीवास्तव, जब जब जनता वोट करने जाती है तो उसके सामने 50 मुद्दे होते हैं, 50 मुद्दे होते हैं।
लेकिन हम इसको हो सकता है, हो, हाँ हो सकता है, हो सकता है, जरूरी नहीं हो,
वो जरूरी नहीं है कि जो सवाल हम पूछ रहे हैं उस पर जो राय है उसी के आधार पर वोट भी करेगा।
देखो
सो वोटिंग पैटर्न एकदम इससे अलग हो सकता है। मैं एकदम, मैं शायद इस बात से पूरी तरह से सहमत नहीं हूं, लेकिन सुजाता पांडे, मैं एक बार सुजाता पांडे के पास चलूंगा।
हाँ हो सकता है, मेरे, मेरी, मुझे कोई बात नहीं, मुझे, मुझे तो, मुझे तो ये बिल्कुल गलतफहमी, मेरी गलतफहमी नहीं है ये कि मैं सही कहता हूं हमेशा, मैं तो कई बार गलत कह सकता हूं और मेरे से कोई भी असहमत हो सकता है, मुझे कोई उसमें आपत्ति नहीं है, मैं मेरी बात रख रहा हूं बस।
सं, संजीव श्रीवास्तव जो कह रहे हैं, सुजाता, सुजाता जो संजीव श्रीवास्तव कह रहे हैं, हाँ हाँ, नहीं, असहमति का असहमति का अधिकार सबके पास है। मैंने तो मैं यही बात तो udit raj को भी मैं कह रहा था कि अगर आप मेरी बात से असहमत हैं तो आप ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि मैं गलत बोल रहा
हाँ
नहीं, आपका नहीं, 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 आपका, आपका, आपका कोई एजेंडा नहीं है,
हूं, है ना। लेकिन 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 उसका यह तरीका नहीं है कि आप अपनी आलोचना सुनकर इतने इतने
लेकिन
सहमति असहमति नहीं है, केवल आप BJP के
विचलित हो जाएं कि आप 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 उसका जवाब भी ना दे पाएं, तो ये तो ये तो ठीक नहीं होगा।
भाई।
सुजा।
भक्त हैं।